और इस वक्त आपको बता दें, Congress के प्रवक्ता Ajay Kumar एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, सीधे आपको लिए चलते हैं।
पिछले कई दिनों में व्यापम का मामला हो, ललित मोदी का मामला हो, Vasundhara Raje सिंधिया का मामला हो या पंकजा मुंडे वाली मामला हो, चारों तरफ से भारतीय जनता पार्टी के भ्रष्टाचार वाले करतूतें की बातें सामने आ रही है। राजनीति में नैतिकता और जिम्मेवारी लेना एक बहुत ही महत्वता है और भारतीय जनता पार्टी ने पिछले कई महीनों से यह साबित कर लिया है कि वह किसी तरह का नैतिकता के प्रमाण देने से परहेज कर रहे हैं। भारतीय राष्ट्रीय Congress पार्टी अपनी मांग इस वर्षा वाली सत्र में कायम रखेगी कि यदि मध्य प्रदेश में व्यापम की निष्पक्ष जांच अगर होगा तो वहां से शिवराज सिंह चौहान जी का इस्तीफा तुरंत होना अनिवार्य है। उसी तरह से राजस्थान में वसुंधरा जी जिस चारों तरफ से भ्रष्टाचार के आरोप से घेरी हुई है, राजनीतिक धर्म यह कहता है कि उनको तुरंत इस्तीफा देना चाहिए। और तीसरी बात यह है कि सुषमा स्वराज जी के मामले में जिस तरह से उन्होंने गैर कानूनी और अनैतिकता से ललित मोदी को मदद किया, उनको भी अपने पद से तुरंत इस्तीफा देना चाहिए।
सर, दिल्ली में जिस तरह आनंद पर्वत पे जो घटना घटी थी, उसके बाद दिल्ली पुलिस और दिल्ली सरकार, केंद्र सरकार आमने सामने आ गई है। अरविंद केजरीवाल की तरफ से कहा जा रहा है कि दिल्ली पुलिस को मुस्तैद किया जाए।
आपको याद होगा कि निर्भय वाली घटना में यही अरविंद केजरीवाल जी और उस वक्त विपक्ष में भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से निशान साधे थे शीला दीक्षित जी के सरकार पर, और ये मीनाक्षी जी वाली जो घटना है, Can I, एक मिनट कट करना। The name is Meenakshi. One second. हाँ, मीनाक्षी, राइट, फिर से, राइट, हाँ फिर से कर लीजिएगा।
तो दिल्ली में जो आनंद पर्वत की जो घटना हुई थी उसके बाद केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार दोनों आमने सामने आ गए। अरविंद केजरीवाल ने मांग की कि दिल्ली पुलिस उनके अधीन होनी चाहिए और इस तरह घटनाओं के लिए मोदी को सीधा प्रधानमंत्री को जिम्मेदार ठहराया कि उनके अंदर दिल्ली पुलिस आती है।
देखिए, आपको याद होगा कि निर्भया वाली घटना में जिस तरह से अरविंद केजरीवाल जी और उस वक्त भारतीय जनता पार्टी जो विपक्ष में थी, जिस तरह से शीला दीक्षित जी के सरकार पर उन्होंने निशाने साधे, अब ये मीनाक्षी जी वाली जो घटना है उतना ही गंभीर, उतना ही अफसोसजनक, उतना ही संसदीय, परंतु दोनों दिल्ली के सरकार हो या केंद्र की सरकार हो, इस विषय पर मौन है। जिस तरह से निर्भया वाला घटना में उन्होंने जिस तरह से अपने राजनीतिक रोटी सेके, ये दोनों पार्टी, आम आदमी पार्टी या भारतीय जनता पार्टी को पूरी तरह से जिम्मेवारी लेनी चाहिए और केंद्र सरकार और राज्य सरकार को तुरंत ऐसे कारगर कदम उठाने की आवश्यकता है ताकि दिल्ली के महिला सुरक्षित रहें।
सर, क्या Congress इस पक्ष में है कि जो पुलिस है वो केंद्र से हटाकर दिल्ली को दी जाए? शीला दीक्षित जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं वो भी इस बात को मानती हैं, लगातार आपकी सरकार 10 साल रही, ये काम नहीं हो पाया। क्या इस बात को आप मानते हैं कि दिल्ली पुलिस राज्य सरकार के अधीन हो लॉ एंड ऑर्डर के लिए?
देखिए, दिल्ली पुलिस को राज्य सरकार के अधीन करने से पहले कुछ विशेष मुद्दे हैं, क्योंकि ये देश की राजधानी भी है। तो जब तक हर तरीके से एक आप ढांचा तैयार नहीं करेंगे जिससे ये सुनिश्चित करें कि यदि पुलिस, दिल्ली पुलिस राज्य सरकार के अधीनस्थ भी हो, लेकिन किसी तरह से विधि व्यवस्था, कानून व्यवस्था पर खराब असर नहीं होनी चाहिए। तो दिल्ली पुलिस को राज्य सरकार के अधीनस्थ होना उचित होगा, परंतु उसको करने से पहले पूरी तरह से आपको एक ढांचा तैयार करने की आवश्यकता है ताकि दिल्ली और दिल्ली के नागरिक हैं वो सुरक्षित रहे। एक तो आरएसएस वाला मौत, एक तो वो आईआईटी ने वो तो बंद कर दिया है। हाँ, आईआईटी
सर।
नहीं, वन सेकंड, एक तो आईआईटी और आईआईएम के बारे में हम लोग को कुछ बोलना है। आरएसएस माउथ पीस ने।
आरएसएस ने अपने माउथपीस में लिखा है कि आईआईटी हो या फिर एफबीआई की हो, एंटी हिंदू।
तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए एक बार फिर कांग्रेस ने अपना आक्रामक रुख जता दिया और जाहिर कर दिया कि वसुंधरा, शिवराज और इसके अलावा सुषमा स्वराज जब तक अपने पद से इस्तीफा नहीं देती तो संसद के सत्र को चलने नहीं दिया जाएगा और उनके फौरन इस्तीफे की मांग एक बार फिर से कांग्रेस ने की। लेकिन वहीं दूसरी तरफ सर्वदलीय बैठक भी आज चल रही है। संसदीय कार्य मंत्री ने यह बैठक बुलाई थी। कल से मानसून सत्र शुरू होना है और उससे पहले सरकार अपनी पूरी तैयारी कर लेना चाहती है ताकि शांतिपूर्ण तरीके से संसद का यह सत्र चले। इस वक्त और जानकारी के साथ हमारे संवाददाता बालकृष्ण जुड़ गए हैं हमारे साथ। बालकृष्ण, यहाँ पर सरकार को की अगर कोशिशों को देखा जाए तो कल के दिन पूरा होमवर्क किया, जो बैठकों का दौर जारी हुआ और उसके बाद आज सर्वदलीय बैठक। लेकिन सवाल यही उठता है कि कांग्रेस और बाकी विपक्ष जिस तरह से आक्रामक रुख अपनाए हुए हैं उसको देखते हुए क्या ये डेडलॉक टूटेगा?
देखिए, विपक्ष का क्या तेवर रहता है ये तो जब कल संसद का सत्र शुरू होगा उस वक्त ही पता चलेगा, लेकिन अपनी तरफ से कोशिश की जा रही है सर्वदलीय बैठक में कि विपक्ष के रुख को नरम किया जाए। प्रधानमंत्री अब से थोड़ी देर पहले प्रधानमंत्री ने संबोधित किया सर्वदलीय बैठक को और उन्होंने दो तीन महत्वपूर्ण बातें कही। पहली बात उन्होंने ये कहा कि ये जो संसद का सत्र चलाना, संसद को चलाना ये सरकार की जिम्मेदारी है, लेकिन इस जिम्मेदारी में बाकी लोग भी शामिल हैं। उन्होंने ये भी कहा, लैंड बिल के का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि आगे बढ़ने का रास्ता हमें खोजना चाहिए कि किस तरह से आगे बढ़ा जा सकता है। किसी मामले को ऐसा नहीं होना चाहिए कि मामला वहीं का वहीं अटक जाए। रामगोपाल यादव ने ये कहा था, उससे पहले ये बात कही थी कि इस पे आगे बढ़ने का रास्ता खोजना चाहिए और उनकी बात को का समर्थन करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि तमाम जो मुद्दे हैं उनके ऊपर संसद के बाहर भी काफी बहस हो चुकी है, लंबे समय तक बहस हो चुकी है, तमाम तरह के सुझाव आ चुके हैं और जो अच्छे सुझाव आते हैं उन सुझाव को सरकार मानने को भी तैयार है। सरकार अपनी तरफ से कोई अड़ियल रवैया नहीं अपना रही है, लेकिन साथ ही विपक्ष को चाहिए कि जो मानसून का छोटा सा सत्र होता है, चूंकि इस समय का सही उपयोग हो और ये कोशिश की जाए कि देश हित सबसे ऊपर है, इस बात का ध्यान रख के कोशिश की जाए कि जो सही जो समय है संसद का उसका सही इस्तेमाल हो सके।
जी शुक्रिया बालकृष्ण आपका हमें जानकारी देने के लिए।